तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ट्रेडिंग विव जो सॉप्टिवेर होता है इसको मैं यहाँ पर कर लिया अब मुबाइल पर आपको कैसे सपोर्ट और रजिस्टेंस बनाना होता है ट्रेडिंग विव अप्लिकेशन में जब भी आप ट्रेडिंग करने जाते और PC वगर होता है उसमें क्या होता है बहुत आसानी के साथ आप जो भी drawing करना चाहते हैं चार्ट पर support बनाना होगा रजिस्टेंस बनाना होगा इंडिकेटर यूज करना होगा सब आसानी सो जाता है लेकिन बहुत लोग पर सोता है वो सब सारी चीजे तो यहां पर आपको क् कैसे बनाना होता है है ना कित्ते सारे टूल्स आपको यहां पे मिल जाते हैं सभी क्या-क्या यूजस है कौन-कौन से आपको इंडिकेटर यूज करने चाहिए वह सब मैं आपको आने वाले टाइम बताऊंगा अगर इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक मिला तो तो यह यहां पर मतलब जो ओंजी जो भी favorite asset हो आपका वह ऌप यहां पे यूज किया है डिक किया था है अब यहां पर आपको जैसे कि यहां पर इथ्रियम काanken यह बनाया हुआ है है ना आप यहां पर देखए बहुट यहां पर देख पार है ठेट यह बात मैंने आपको अपने my trading setup वाले वीडियो में बताई थी तो यहां पर मैं क्या करता हूँ इन सब को जो पहले यहां पर आप देखेंगे न तो यह यहां पर पहले में जो देटर कर लेता हूँं इसको मैं यहां पर कर लेता हूँ और यहां पर यह वाला है I में आफ कर लेता हूं यहाँ मैं दोनों इंडिकेटर आफ कर लिए इसको अगर मैं आफ करना चाहूं तो यहाँ मैं इसको भी अटा देता हूं खाली मैं आपको support और resistance बनाना यहाँ पर बता रहा हूं तो यहाँ मैं watch list पर जाता हूं और मैं कोई बनाने में कौन सा टाइम फ्रेम में हमें सपोर्ट रजिस्टेंस बनाना चाहिए है ना तो सारा का टाइम फ्रेम जो है सब important होता है उस पर आप लोग अलग सी वीडियो चाहेंगा तो मैं आपको बना दूंगा बता दूंगा उसमें ठीक है तो यहां मैं बनाने में ज्यादा काम आता है इसको आप जरूर से कर लिजहेगा ठीक है बाकी पर नीचे मैने कुछ भी नहीं किया हुआ है तो यहां पर क्लिक करेंगे जो भी आपने पर इस यहां कब जाता हूँ अगर आप पेंसिल को आपको जाएंगे तो भी आपको यहां बैस मिल जाएंगा इसको आप यहां पर कर सकते हैं अब देखें यहां पर मैंने अगर इसाप सकती है अगर फिंगर से करेंगे तो चार वें क्या हुआ है अब आपको यहां पर देखना क्या होता जिसे अगर आप यह वाला यहां से आया हुआ है नीचे से ऊपर ठीक है मतलब यहां से market नीचे आ गया था यहां पर आप देखेंगे तो अब आपको जो है कि जब बनाना होगा support तो support हमेशा जो है नीचे बनता है resistance जब म आपका यहां पर रेक्टेंगल आ चुका अब देखें यहां पि जो चार्ट आपको आपको मतलब जो सपोर्ट बनाना बिल्कुल यहां से यहां से जो है ते हैप करना है और यहां से ऐसे बना डीनना और नीचे इसको अर्क यहां पर इसको जो इधर कर सकते हैं तो यहां पर यहां पर दियान देना है मैंने क्या देखके यहां पर बनाया हुआ है अब यह जो चीज आप यहां पर देख पा रहे हैं जैसे यह वाला एरिया जो क्योंकि यह बड़ी विक लगी है जब भी आप सपोर्ट बनाये तो विक को आपको ध्यान रखना होता है पूरा विक आपको कवर करना होता है यहां पर हम इसे टैप करते हैं एक बार और इसको जो है को थोड़ा सा में नीचे लेकर आता हूं इसको छोटा करता हूं यूँकि अभी मेरा विक जो है को थोड़ा सा रहा गया यहां पर इसको मैं पूरा कवर कर लेता हूं इस पर ले जाके अब यार कि यहां पर यह हो गया, तो यह मैंने पूरा यहां पर cover कर लिए, अब मेरा यह जो है कि perfect support यहां पर एक घंडे के time frame में बना हुआ है, तो अब market देखेंगे तो यह लगबग यहीं से आया था और यहां से जो है move करके जो है उपर चला गया, ठीक है, अब जब तक यह support यहां से break नहीं होत सकते हैं, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, और यह ऐसे मैं करूँगा, तो अब यह time market यहां से आया हुआ था, यहीं से, ठीक है, आप चाहें तो horizontal line भी यहां पर draw कर सकते हैं, drawing पर जाके horizontal line और इसको ऐसे ले जाके, जहां पर यह है, इस line पर ऐसे कर सकते हैं, लेक से पूरा wick लगा हुआ है, ठीक है, इसमें भी थोड़ा सा wick लगा हुआ है, तो आपको पूरा wick cover करना होता है, तो अगर इसे market यहां पर था, और यहां तक अभी market मान के चलता है, यहां तक चलना है, तो आपको कैसे बनाना होगा, तो यहां पर plus पर जाएंगे, या तो मिल जागी, इस पर क्लिक करना है, और यहां पर इसे slide करना है, सबसे उपर वाला point पर ले जाना है, और वहां पर एक बाद tap करना है, फिर सापको नीचे ले आना है, फिर से slide करके, ऐसे move करते हुए लेके चले आना, एक बाद tap कर दीजे, अब इसको slide करना है, और आपको जो ups कर देता हूं तो यहाँ भी मेरा जो है कि perfect resistance बन चुका है आप देखे अगर अगर इस तरह से resistance यहाँ पे बनाये होते ना तो जब दुबारा से market यहाँ पर आए था यहाँ पर 2000 पया तुबारस जब भी मार्केट आएगा यहां से तो ऐसे जाता हुआ फिर यहां से आएगा है ठीक है जब तक ये वाला ऊपर वी वाला जब तक हिस्सा ऊपन ना जाए तब तक आपको जो है ना मतलब ट्रेड नहीं लगाना है लॉंग के लिए यह क्लियर हो गया आपको सपोर् उपर यहां अजा यह बार्केट यहां पर उपर जाएगा देखे चोटा सा support आपको यहां पर थोड़े timeframe के लिए आपको दिखा दे रहा हूं यहां पर पे पैंसिल पर जाना है और यहां पर रेक्टेंगल पर जाना है यह वालागर आपशने से चाप करना के तुमौन यो यहां पर बना लिए तो इस तरह साप यहां बना सकते आप चुंकि एक मार्केट अगर हम इसको जो है कि चोटा कर दें यहां पर और इसको अगर हम लेकर चलते हैं यह वाला जो एरिया है आप यहां पर देख पा रहें तो यहां पर भी हम ऐसे support बनाएंगे कैसे बनाएंगे support जरूँ होग利 पेंसिल पर जाएंगे वह ही आपको रेक़ डिंगल चूच करना होगा यह यहां पर आपको ऐसे कवर करना होगा कुझ को यह अपने कर दिया सपोर्ट इसको आप एक्स्टेंड कर सकते अगर सपोद अगरा अगर आपने यह वाला जो चला इसका, यहां से उपर जा सकते, अगर उपर जाएगा भी, तो आपका रिस्टंस यहां पर मिल जाएगा, अब देखें, लाश्ट में में आपको एक छीज बता ज़ता हो, इसको आपको सेटिंग करना होता है, थोड़ा सह, अगर आप देखे यहां पे color पे आप जाके जो है कि इसको नीला पीला कर सकते हैं थोड़ा सा है ना green कर सकते हैं आप इसको यहां पी बैक्ग्राउंड color इसको थोड़ा सा डार कर सकते हैं और भी color कर सकते हैं लेकिन जितना आपका हलका रहेगा उतना आपके लिए सही रहेग तो मैं क्या करूँगा आपको train line बनाना बता दूँगा उसके बाद जो है कि आपको कैसे chart pattern बनाना होता है कैसे find करना होता मोबाइल पर ही वो सब सारे तरीके आने वाले time में आपको बताने वाला हूँ और indicator कैसे आपको यूज करना होता है और भी जितने भी tools है कैसे आपको यूज करना हो तो उसके लिए आपको ज्यादा ज्यादा like को subscribe करके रखना होगा तो फिर दोस्तों मिलते हैं another topic के साथ next video में तब तक के लिए bye bye and take care